नमस्कार, मैं रीना शर्मा, स्वागत है आपका। आज फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही बढ़िया सी डिश। आई होप आपको पसंद आएगी। और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। अगर आपको कोई न्यू रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आज हम बनाएँगे manchurian. ये manchurian हम सूजी से बनाएँगे और सूजी से बनने वाला manchurian बहुत क्रिस्पी बनेगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ये है पत्ता गोभी और ये है गाजर। इन सबको मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें चॉपर में चॉप कर सकते हैं। और साथ ही ये फूल गोभी ली है। इसको भी गर्म पानी में अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने अच्छे से ग्रेट किया है। और ये एक बड़ा बारीक प्याज है और साथ ही मैंने थोड़ी हरी मिर्च भी डाली है। और इन सबको हम ग्रेवी के लिए रखेंगे। स्प्रिंग अनियन भी लिया है और ये है अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप चाहें इसको स्किप कर सकते हैं। प्याज अगर लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। अब मैंने नमक डाल दिया है। जितनी आपकी सब्ज़ी है उस हिसाब से आप नमक डालें। साथ ही चिली फ्लेक्स है, एक से डेढ़ चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स ली है और ये रेड चिली सॉस है। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा कप सूजी का लिया है। अगर बारीक सूजी है तो आप ऐसे डाल दें, अगर मोटी सूजी है तो उसको थोड़ा सा ग्राइंड करके ही डालें। तो ये एक डो बहुत बढ़िया सा तैयार होगा। सूजी आप देख कर डालें, जितनी आपकी सब्जियाँ हैं उसके अनुसार आप सूजी ले सकते हैं। और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। हम इसमें कोई भी मीठा सोडा या इनो बिल्कुल नहीं डालेंगे, क्योंकि खूब सारी सब्जियाँ हैं, ये वैसे ही हमारे जो manchurian होगा सॉफ्ट बनेगा। अब मैंने काली मिर्च और थोड़ा सा भुना जीरा इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। देख लें कि ये बहुत पतला ना हो, अगर पतला है तो इसमें थोड़ी सी सूजी और मिला दीजिए। अगर बहुत टाइट नहीं रखना हमें। तो एक तरफ तेल गरम करेंगे, तेल को चेक करेंगे, बहुत ज़्यादा गरम ना रखें तेल को, बिल्कुल थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे ही तेल को रखेंगे। अब देखिए इसमें थोड़ी सी सूजी और डलेगी क्योंकि ये थोड़ा सा पतला है। आप देखकर इसमें सूजी कम ज़्यादा ले सकते हैं। आप छोटे-छोटे इसके बॉल बनाएंगे। बस इस तरह से हम ये manchurian तैयार करेंगे। इस टाइम फ्लेम मीडियम रखेंगे क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम रखेंगे ये ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। मीडियम फ्लेम के बाद हम इसको सिम कर देंगे। बस इसको सिम फ्लेम पे फ्राई करते रहेंगे और जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। बढ़िया सा ये manchurian हमारा तैयार होगा। बच्चों को, बड़ों को, सबको बेहद पसंद आने वाला है।
बस धीरे धीरे इसको अलटते पलटते रहें ताकि ये नीचे जले ना। अब ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इस स्टेज पे हमें इसको निकाल लेना है, क्योंकि इनको हम 10 मिनट के लिए ठंडा करेंगे और दोबारा से एक बार हाई फ्लेम पे फिर से फ्राई करेंगे। जितने भी और manchurian तैयार किया है उसको भी फ्राई कर लेंगे। बस सभी manchurian बनकर तैयार हैं और पाँच से दस मिनट इसको ठंडा करने के बाद हाई फ्लेम पे एक बार हमें इसको दोबारा से फ्राई कर लेना है। तो अब हम करेंगे ग्रेवी की तैयारी। एक मैंने चम्मच तेल डाल दिया है, साथ ही प्याज डाल देंगे। फ्लेम हाई रखेंगे एकदम से और प्याज को ब्राउन बिल्कुल नहीं करेंगे, हल्का सा कच्चापन निकल जाए इतना ही हमें इसको भूनना है। और साथ ही स्प्रिंग अनियन डाल दीजिए। और ये मैंने येलो शिमला मिर्च ली है, ग्रीन शिमला मिर्च ले सकते हैं। और जितनी भी सब्जियाँ हमने manchurian में डाली थी, गाजर, गोभी और ये पत्ता गोभी, सभी हम इस ग्रेवी में डालकर हल्का सा भूनेंगे। केवल कच्चापन निकले इतना ही हमें इसे भूनना है। क्रंचीनेस बरकरार रहना चाहिए, ज़्यादा नहीं भूनेंगे हम इसे। बस ध्यान रखें, हल्का सा ही हम इसे भूनेंगे। साथ ही इसमें चिली फ्लेक्स डाल दी है और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चम्मच देगी मिर्च डाल देंगे और बस अच्छे से सब मसालों को मिक्स करेंगे। एक बड़ा चम्मच सोया सॉस का डाल दिया है और एक चम्मच विनेगर है और ये है थोड़ी सी टमाटो सॉस, एक बड़ा चम्मच टमाटो सॉस का और थोड़ी सी चीनी। मैंने इसमें थोड़ा सा अदरक और लहसुन भी डाला है, आप चाहें स्किप कर सकते हैं अगर नहीं खाते। तो अब हम ये ग्रेवी की तैयारी करेंगे। एक चम्मच बड़ा मैंने कॉर्नफ्लोर का लिया है और इसमें ग्रेवी बनाने के लिए इसमें हम डाल देंगे। साथ ही एक बड़ा कप पानी का डाल देंगे। आप ग्रेवी को पतला गाढ़ा जितना आप करना चाहते हैं उस हिसाब से आप अपनी ग्रेवी तैयार कर सकते हैं। अगर पतली रखनी है तो थोड़े पानी को बढ़ा दीजिए और कॉर्नफ्लोर को भी। तीन से चार मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे ताकि अच्छे से इसका कच्चापन निकल जाए। बस तीन चार मिनट देखिए पक चुकी है और ये ग्रेवी बहुत अच्छी सी गाढ़ी हो चुकी है। इस स्टेज पे हमें इसमें manchurian जो बॉल तैयार किए थे वो डाल देंगे और बस इस टाइम फ्लेम को बिल्कुल बंद कर देंगे और खाने के लिए ये manchurian बिल्कुल तैयार है। बस आप इस रेसिपी को देखें और इसी तरीके से अगर आप इसको बनाएंगे तो ये घर में ही बहुत परफेक्ट manchurian तैयार हो जाएगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ अच्छी लगती हों तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। कोई भी न्यू रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और फीडबैक भी दें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।